Hello everyone, welcome again to fine art study. तो जो uttarakhand lt art का हम क्वेश्चन पेपर सोल्व कर रहे हैं, ये उसका लास्ट पार्ट है। इससे पहले हम दो पार्ट सोल्व कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो उनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उन्हें वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो ये जो सिक्सटी क्वेश्चन है ये पिछले वीडियो में शो नहीं कर रहा था, तो इसको हम इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो देखते हैं हमारा सिक्सटी क्वेश्चन। थुलमा एवं कालीन का कलात्मक निर्माण करते हैं, इनमें से कौन सी जनजाति है जो थुलमा और कालीन है जो है उसका निर्माण करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भोटिया जनजाति। नेक्स्ट है सिक्सटी वन, फुलकारी क्या है? तो फुलकारी जो है वो एक फूलों की कढ़ाई होती है और पंजाब की यह जो है कढ़ाई जो प्रसिद्ध लोक कला है वो है। ठीक है, इसमें कढ़ाई की जाती है फूलों की कपड़ों के ऊपर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कलात्मक कढ़ाई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू है, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो जो कोणार्क का सूर्य मंदिर है वो उड़ीसा में है और ये सूर्य भगवान को समर्पित है। इसे गंग वंश के नरसिंह देव ने बनवाया था। रथ के रूप में इसकी जो संरचना है वो रथ के रूप में है और इसमें बारह जोड़ी विशाल पहिए लगे हुए हैं जिन्हें कि सात घोड़े खींच रहे हैं। ये क्वेश्चन लास्ट टाइम डीएसएसबी में भी पूछा गया था कि उसमें कितने जोड़ी विशाल पहिए हैं, तो इसमें बारह जोड़ी विशाल पहिए लगे हुए हैं, साथ इसमें घोड़े हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओडिशा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटी थ्री, वात्सायन के कामसूत्र में कितनी कलाओं का उल्लेख है? तो वात्सायन के कामसूत्र में सिक्सटी फोर जो कलाएं हैं उनका उल्लेख किया गया है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जयमंगला का लेखक कौन है? तो जयमंगला के जो लेखक हैं वो हैं पंडित यशोधर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, होशंगाबाद के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने की थी? तो जो होशंगाबाद है वो एमपी में है और इसकी जो खोज है वो मनोरंजन घोष ने की थी नाइनटीन ट्वेंटी वन में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो जो पॉल, पाल शैली है उसका जन्म किस शताब्दी में हुआ था? तो पाल शैली की अगर हम बात करें तो पाल शैली का जो समय है वो मोस्टली सात से और नौवीं ग्यारहवीं शताब्दी माना जाता है। जो स्थानेश्वर के सम्राट थे हर्ष और गोंड शासक थे शशांक, उनके बाद बंगाल में कोई भी शासक नहीं था। तब बंगाल की जो जनता है उन्होंने गोपाल नाम के एक व्यक्ति को राजा घोषित कर दिया था और इसी के साथ फिर वहाँ पे जो है वो पाल वंश की स्थापना हो गई थी। पाल वंश के राजा जो धर्मपाल थे उन्होंने विक्रमशिला महाविद्यालय का निर्माण करवाया था जो कि बहुत फेमस हुआ था।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौवीं शताब्दी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रंग के लिए भारतीय चित्रकला के रंग में किस शब्दावली का प्रयोग किया गया है? तो जो भारतीय जो चित्रकला है उसमें रंग के लिए जो है वो वर्णिका भंग का इसमें उपयोग किया गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ललित कलाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो जो ललित कलाएं हैं वो पांच प्रकार की होती हैं, संगीत, काव्य, चित्र, मूर्ति और स्थापत्य। तो आप इन्हें ध्यान रखिएगा, संगीत, काव्य, चित्र, मूर्ति और स्थापत्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, वेदांत के आधार पर अभिव्यक्तिवाद का प्रतिपादन किसने किया था? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड तीन क्वेश्चन और हैं जो कि अक्सर अलग-अलग एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर है पहले तो वो देख लीजिए। तो वेदांत का जो अभिव्यक्तिवाद का सिद्धांत है वो अभिनव गुप्त ने दिया था। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद एक तो आता है अभिव्यक्तिवाद अभिनव गुप्त, एक आता है आरोपवाद। तो आरोपवाद का जो प्रतिपादन है वो भट्ट लोल्लट ने किया था। उसके बाद है अनुमतिवाद, तो अनुमतिवाद का क्या था शंकुकु ने। और एक आता है मुक्तिवाद, मुक्तिवाद का किया था भट्टनायक ने। तो आप ये चारों ही अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये किसी ना किसी एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, नंदलाल बोस के प्रसिद्ध चित्र का नाम बताइए। तो नंदलाल बोस की जो प्रसिद्ध चित्र है वो है पार्थ सारथी। ऑप्शन डी जो है पार्थ सारथी जो है वो इनका सबसे फेमस चित्र था। ये जो नंदलाल बोस हैं इनका उपनाम जो पूछा जाता है कई बार कि इन्हें मास्टर मोसाई के नाम से जानते थे। और एक क्वेश्चन जो इनके बारे में फेमस है वो ये पूछा जाता है कि इन ये किसके शिष्य थे या फिर इनके गुरु कौन थे, तो वो थे अवनींद्र नाथ के ये शिष्य थे। इनका जो जन्म है वो 1882 में हुआ था और 1966 में इनकी डेथ हुई थी। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, एक समकोण त्रिभुज की लंब भुजा को अक्ष बनाकर घूर्णन करने से क्या बनता है? तो एक जो समकोण त्रिभुज है उसकी एक लंब भुजा को अक्ष बनाकर अगर हम उसे घूर्णन करेंगे तो उससे क्या बनेगा, तो वो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोला, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संथाल परिवार नामक मूर्ति शिल्प किसके द्वारा बनाई गई थी? तो जो संथाल परिवार है, जो मूर्ति शिल्प है काफ़ी फेमस था और ये बनाया था रामकिंकर बैज ने। शांति निकेतन में इसा, इसका जो है वो निर्माण किया था और इसे सीमेंट और जो कंक्रीट है उससे इसे बनवाया था। ये 427 मीटर की इसकी ऊंचाई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रज्ञा पारमिता ताड़पत्र पर चित्रित ग्रंथ किस शैली से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पाल शैली से। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एलोरा की गुफाएँ कहाँ स्थित हैं? तो जो एलोरा की गुफाएँ हैं वो महाराष्ट्र में स्थित हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, भारतवर्ष में ऐतिहासिक काल के प्राचीनतम भित्ति चित्र कहाँ स्थित हैं? तो जो सबसे प्राचीन चित्र हम भित्ति चित्र हमें मिलते हैं वो मिलते हैं जोगीमारा से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजा रवि वर्मा के चित्र किस माध्यम में बने हैं? तो यहाँ पर माध्यम आएगा, किस माध्यम में बने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तेल रंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा पिरामिडों का देश कहा जाता है? तो पिरामिडों का देश मिस्र को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार के किस स्थान पर प्रसिद्ध मधुबनी कला शैली की उत्पत्ति हुई है? तो जो जितवारपुर है वहाँ से जो मधुबनी कला शैली है वो इसके उद्गम स्थल माना जाता है। इसे मिथिला कला भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईंटों से निर्मित विशाल स्नानागार कहाँ पाया जाता है? तो जो ईंटों से निर्मित विशाल स्नानागार है वो मोहनजोदड़ो में पाया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एटी, परिप्रेक्ष्य कितने प्रकार के होते हैं? तो परिप्रेक्ष्य जो है वो दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81 है, तेल चित्रण का आविष्कार किसने किया था? तो जो तेल चित्रण का आविष्कार है वो वॉन आइक बंधु जो थे उन्होंने इनका तेल चित्रण का आविष्कार किया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
समांतर रेखा का अर्थ है जो रेखाएँ आपस में नहीं मिलती। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बसोली शैली का सबसे बड़ा संस्थापक एवं संरक्षक कौन सा राजा था? तो जो राजा कृपाल पाल हैं वो बसोली शैली के सबसे बड़े जो संरक्षक माने जाते हैं वो थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सरस्वती चौकी कहाँ की लोक कला प्रसिद्ध है? मतलब कहाँ की प्रसिद्ध लोक कला है? तो ये है कुमाऊँ की, कुमाऊँ जो कि उत्तराखंड में है। तो इसमें क्या होता है कि जब बच्चा पहली बार स्कूल जाता है तो उसका जो शिक्षा है वो अच्छी बनाने के लिए, बेहतर बनाने के के लिए एक तरह की पूजा की जाती है। सरस्वती जो कि विद्या की देवी है, तो वो स्कूल जाने से पहले सबसे पहली बार शिक्षा प्राप्त करने से पहले ये पूजा की जाती है। तो ये इसमें एक तरह की चौकी ली जाती है जिसमें कि एक सितारा और पांच कोने होते हैं और उसके बीच में एक स्वास्तिक फूल और दिया बना हुआ होता है।
तो ये बेसिकली uttarakhand uttarakhand के अंदर जो कुमाऊँ है वहाँ की प्रसिद्ध लोक कला है। अगर कभी उत्तराखंड भी ऑप्शन में हो तो आप उत्तराखंड जो है वो राइट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठोस में कितने आयाम होते हैं? तो ठोस में तीन आयाम होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, रिजु कोण कौन सा है? तो रिजु कोण जो है वो 180 डिग्री का होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वृत्त के व्यास और त्रिज्या में अनुपात होता है। एक जो व्यास है वो जो त्रिज्या है वो व्यास की आधी होती है, तो व्यास का जो अनुपात है वो दो होगा तो त्रिज्या एक हो जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखते हैं, माइकल एंजिलो जाने जाते हैं। तो माइकल एंजिलो एक मूर्तिकार थे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंडे को माध्यम के रूप में प्रयोग किया जाता है। कौन सी विधि में, कौन से कलर में जो अंडा है उसको माध्यम के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी टेम्परा। नेक्स्ट है, राजा सावंत सिंह के संरक्षण में राजस्थानी चित्रकला की कौन सी शैली विकसित हुई थी? ये क्वेश्चन इतनी बार रिपीट होता है हर एग्ज़ाम में, चाहे नेट का एग्ज़ाम हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, इससे ज़रूर क्वेश्चन पूछा जाता है बनी ठनी जो है उससे संबंधित। तो जो राजा राजस्थानी कला शैली है किशनगढ़ की, वहाँ पर जो राजा रा, सावंत सिंह है वो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option D Kishangarh. Next question है, अभिल अभिलक्षितार्थ चिंतामणि में अंतराल को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है स्थान निरूपण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो आज के वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, चित्र में दृष्टिगत भार संयोजन के किस तत्व से जुड़ा रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संतुलन से। अगर चित्र में संतुलन होगा तो हमारी दृष्टि जो है वो बिल्कुल उसी पे फोकस कर पाएगी। ठीक है, तो ये थे हमारा जो क्वेश्चन पेपर है ये कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching.